नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel the Investment Guruji. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Mahindra and Mahindra finance company के बारे में जानेंगे। इसके क्वार्टर वन के नतीजे आ चुके हैं। इसके जो है 298% का जो है प्रॉफिट जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ा है। दोस्तों आज के इस वीडियो में लोग देखेंगे इस कंपनी के फाइनेंशियल जो है रिजल्ट कैसे रहे हैं, इसके साथ इसका Right Issue भी आ रहा है तो उसके भी बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। दोस्तों इसी के साथ हम लोग जानेंगे टेक्निकल एनालिसिस स्टॉक का कौन से लेवल बेस्ट होगी जहां पे हम लोग स्टॉक में जो है फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों अगर आपने द Investment Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलते हैं latest stock ideas, latest investment news, इसी के साथ कौन से स्टॉक में रहना है, कौन से स्टॉक से निकल जाना है, तो ये तरह की सब इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। इसके साथ दोस्तों बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूले ताकि आपको हमेशा हमारे लेटेस्ट इन्वेस्टमेंट वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं कैसा रहा है इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट। दोस्तों अगर हम लोग कॉलम्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्वार्टर वन का इसके जो है रिजल्ट्स। अगर हम लोग इसकी बात करें तो क्वार्टर फोर के जो है यहाँ पे रिजल्ट है, और अगर इस कॉलम की बात करें तो यहाँ पे जो है क्वार्टर वन के लास्ट ईयर के ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रिजल्ट है। दोस्तों सारी जो फिगर्स है यहाँ पे हम लोग लैक्स में देख रहे हैं। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे टोटल रेवेन्यू की बात करें तो टोटल रेवेन्यू इन कंपनी का जो है वो है 3056 करोड़, ये क्वार्टर का है। दोस्तों अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो ये स्लाइटली घटा है, मैंने पहले ही कैलकुलेट कर रखा है, वो है माइनस वन पॉइंट फोर थ्री। तो दोस्तों one point four three percent से ये घटा है। अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो ये जो है eight point three one percent से बढ़ा है, ये इस कंपनी के लिए पॉजिटिव पॉइंट है। दोस्तों अगर हम लोग इस स्पेसिफिक पॉइंट पे देखें रेवेन्यू की सेल्स ऑफ सर्विस, तो यहाँ पे मुझे एक नेगेटिव पॉइंट दिख रहा है। अगर हम लोग सेल्स ऑफ सर्विस देखें इस क्वार्टर का तो वो रहा है थर्टी करोड़, और अगर हम लोग इसको ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपेयर करें या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कंपेयर करें तो आप सीधे सीधे फिफ्टी परसेंट का जो है डिक्रीज इस रेवेन्यू में देख सकते हो इस पर्टिकुलर सेल्स ऑफ सर्विस में, जो इसके लिए जो है negative point as of now लग रहा है। दोस्तों अगर हम लोग इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एक्सपेंस रहा है इस कंपनी का two thousand eight hundred and six crore इस क्वार्टर का। अगर दोस्तों अगर हम लोग पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो ये जो रेवेन्यू है, ये जो एक्सपेंस है वो घटा है, ये इसके लिए अच्छी बात है। लेकिन अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो एक्सपेंस जो है four point two seven percent से बढ़ा है, ये इस कंपनी के लिए निगेटिव पॉइंट है। चलिए दोस्तों अब देखते हैं इस कंपनी का प्रॉफिट। दोस्तों इनकम से अगर हम लोग इसका एक्सपेंस और अगर इसका टैक्स की जो कुल आती है वो अगर निकाल दे तो हमें मिलता है इसका प्रॉफिट। दोस्तों अगर हम लोग इसके प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट था इस क्वार्टर का चार सौ बत्तीस करोड़। अगर हम लोग इसको ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपेयर करेंगे तो आपको एक अच्छा खासा जंप देखने को मिलेगा, two hundred and ninety eight percent का यहाँ पे जो है इंक्रीमेंट हम लोग देख सकते हैं। दोस्तों अगर हम लोग इसको अगर ईयर ऑन, अ, क्वार्टर और बेसिस पे भी कंपेयर करते हैं लास्ट क्वार्टर से, तो भी इसका जो टोटल प्रॉफिट है वो एटी परसेंट बढ़ा है, ये इस कंपनी के लिए अच्छी बात है। दोस्तों अगर हम लोग इस कंपनी का ईपीएस देखें तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पे सीधे सीधे अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो ये जो बढ़ा है ईपीएस वो three hundred and two percent से बढ़ा है, और अगर हम लोग क्वार्टर बेसिस पे कंपेयर करें तो वो भी जो है अच्छा खासा जो है एटी नाइन्टी परसेंट के आसपास बढ़ा है, तो ये भी इस कंपनी के लिए अच्छी बात है।
दोस्तों चलिए बात करते हैं इस कंपनी के Right Issue डिटेल्स के बारे में। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल अगर किसी को Right Issue नहीं पता तो मैं शॉर्ट में बता दूं कि दोस्तों Right Issue कंपनी तब करती है जब उसको पैसा लगता है। दोस्तों ये जो है इसके अगर कंपनी का लिस्टेड शेयर ऑलरेडी नहीं होगा बीएसई एनएसई पे, स्टॉक एक्सचेंज पे, तो वो जो कंपनी है वो आईपीओ लेके आती है। That's the first point. अगर उस कंपनी को आईपीओ ऑलरेडी है, पहले ही जो है कंपनी का स्टॉक लिस्टेड है, लेकिन उसको उसके बावजूद भी पैसा लग रहा है for the different activities, like उसको अगर अवेलेबल डेप्थ खत्म करना है, दैट्स द फर्स्ट पॉइंट, या फिर उस कंपनी को जो है उसके कुछ ग्रोथ प्लान्स के लिए पैसा चाहिए, that's the second point. It's n number of reason हो सकते हैं दोस्तों जिसके वजह से कंपनी को पैसा लग सकता है और उसके लिए जो है कंपनी Right Issue लेके आती है, दैट्स द फर्स्ट पॉइंट। दोस्तों Right Issue में कौन अप्लाई कर सकता है? अगर आप अवेलेबल इस कंपनी के अगर शेयर धारक हो तो आप इसमें जो है निवेश कर सकते हो। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे देखें कंपनी के Right Issue पे, तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं कि Right Issue जो लेके आ रही है company the not exceeding 3089 crore, तो इसके आसपास जो है कुछ तो प्राइस की जो है अमाउंट जो है कंपनी इकट्ठा करेगी इसके Right Issue के जरिए। दोस्तों प्राइस अगर बात करें तो फिफ्टी रुपीज़ के आसपास जो है इसकी प्राइस रखी गई है Right Issue, Right Issue की। दोस्तों अगर हम लोग डेट्स की बात करें तो 28 जुलाई को जो है ये आईपीओ ओपन होगा और 11 अगस्त को ये जो IPO, IPO sorry the right issue जो है क्लोज होगा। दोस्तों अगर हम लोग इस कंपनी के वैल्यूएशन पे बात करें तो ये जो है मिड कैप साइज की कंपनी है, इसका मार्केट कैप है 12,843 करोड़। दोस्तों अगर हम लोग पी की बात करें तो 14 पे चल रहा है, इंडस्ट्री पी है 828, तो अच्छे खासे सस्ते वैल्यूएशन पे हमें ये स्टॉक मिल रहा है। दोस्तों अगर हम लोग फेस वैल्यू की बात करें तो 2 पे चल रहा है, ईपीएस इसका 14.67 और जो प्राइस टू बुक है वो है 1.13। चलिए दोस्तों करते हैं इस कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस, कौन से लेवल बेस्ट होगी जहां पे हम लोग इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपने Zerodha में अकाउंट नहीं ओपन किया है तो मैं सजेस्ट करूंगा Zerodha में अकाउंट ओपन कीजिए, क्योंकि अकाउंट ओपनिंग के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलता है जहाँ आपको जो वाइड वैरायटी ऑफ इंडिकेटर मिलते हैं, जिसकी मदद से हम लोग जो है एक सटीक और अच्छा एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी है, वहाँ से जाके आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों अभी आते हैं इस कंपनी के करंट प्राइस पे, तो दो सौ सात रुपये के आसपास ये करंट प्राइस चल रही है। अगर हम लोग कोरोना से पहले की अगर इसका अगर ग्राफ देखें तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं कि अराउंड ये जो था कि 400 के आसपास इस स्टॉक ने हाई लगाया था, उसके बाद अच्छा खासा ये स्टॉक है 120 के लेवल तक गया था और उसके बाद इस जो जो स्टॉक है अभी 200 के लेवल तक चल रहा है। दोस्तों अगर हम लोग मूविंग एवरेज की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो 50 का मूविंग एवरेज येलो लाइन है जिसके ऊपर स्टॉक गया, अच्छी खासा इसने जो है रैली दिखाई। अभी ये स्टॉक जो है इसके क्रिटिकल पॉइंट यानी कि 100 मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है। अगर दोस्तों इसने अगले कुछ सेशन में 50 मूविंग एवरेज को नीचे के लेवल पे क्रॉस नहीं किया, इसका मतलब है 50 मूविंग एवरेज के ऊपर रहा, तो ये हमें स्टॉक 200 मूविंग एवरेज यानी कि 269, 270 के लेवल तक आराम से रैली दिखा देगा। दोस्तों दैट्स द फर्स्ट पॉइंट। दोस्तों अभी आते हैं फ्रेश एंट्री के लिए।
दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये बोलिंजर बैंड अप्लाई किया है, जैसे कि ये स्टॉक ऊपर टच करता है उसके बाद थोड़ा करेक्ट करता है नीचे की लाइन में, फिर से ऊपर को टच कर करके फिर से नीचे क्रॉस करता है। तो दोस्तों अभी ये जो स्टॉक है ऊपर के लेवल को मे बी तीन चार ट्रेडिंग सेशन में टच करने के बाद थोड़ा नीचे आ जाए, तो राइट नाउ जो है स्टॉक में एंट्री नहीं बनती फ्रॉम माय अंडरस्टैंडिंग। दोस्तों कहीं अगर स्टॉक आपको 180, 190 या फिर 192, 193 इसके लेवल के आसपास अगर मिलता है तो उसके लिए राइट नाउ अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। That's the thing. दोस्तों अगर हम लोग इसके एमएसीडी की बात करें, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं एमएसीडी इस कंपनी का, तो दोस्तों एमएसीडी जो है स्लाइटली जो ऊपर मूव हो चुके हैं, लेकिन अभी जो है ये नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं मुझे। That's the point about MACD. अगर दोस्तों आरएसआई की बात करें अराउंड ये 67.73, इसका मतलब ये जो स्टॉक है बहुत जल्दी जो ओवरबॉट सिचुएशन में जा सकता है। तो दोस्तों अभी इस स्टॉक को लेने का मतलब नहीं बनता, तो राइट नाउ आप जो है अच्छे एंट्री के लिए हम लोग वेट कर सकते हैं, जब जैसे कि हमें अच्छी एंट्री मिल जाए हम लोग स्टॉक में जो है एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों that's all for this video. आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों इसी के साथ द Investment Guruji चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.